Hello, good evening class eighth. आज हम Class- 8th के मैथमेटिक्स की क्लास शुरू करेंगे। Chapter पहला है रेशनल नंबर, यानी कि परिमेय संख्याएँ। तो रेशनल नंबर से पहले हम सबसे पहले रेशनल नंबर से पहले हम पढ़ेंगे इंटीजर के बारे में। इंटीजर आप जानते ही हैं, इंटीजर मीन्स होता है पूर्णांक, इसको हिंदी में पूर्णांक कहते हैं। इंटीजर कहते हैं पूर्णांक को। पूर्णांक मैंने आपको पहले पढ़ाया है कक्षा सेवन्थ में भी कि जीरो, जीरो के अलावा plus one minus one, plus two minus two, plus three minus three, plus four minus four, extra extra infinite तक चलने वाली संख्याओं को पूर्णांक कहते हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि जीरो पूर्णांक है और जीरो के बाद अभी सभी संख्याएँ, चाहे वो प्लस में हो चाहे वो माइनस में हो, उन्हें पूर्णांक कहते हैं। जैसे zero plus one plus two plus three plus four plus five plus six ऐसे इन्फिनाइट तक, और वैसे ही minus one minus two minus three minus four minus six minus five minus six, ये सभी पूर्णांक कहलाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है जो इंटीजर्स होते हैं, जो पूर्णांक होते हैं, वे जीरो, जीरो तो पूर्णांक है ही है, जीरो इंटीजर्स है, लेकिन जीरो के बाद जो है अन्य सभी संख्याएँ जो भी हों, चाहे वो प्लस में हो चाहे माइनस में हो, उन्हें हम पूर्णांक या इंटीजर कहते हैं। यानी कि पूर्णांक दो प्रकार के होते हैं, इंटीजर टू टाइप के होते हैं। एक होते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स, एक होते हैं नेगेटिव इंटीजर्स। पॉजिटिव इंटीजर्स उन्हें कहते हैं जो पॉजिटिव होते हैं, जो धन में होते हैं, जिनके आगे प्लस चिन्ह लगा होता है। जैसे ये plus one plus two plus three plus four plus five plus six plus six infinite तक, इन्हें सभी कहते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। और जिनके आगे माइनस लगा होता है उन्हें कहते हैं नेगेटिव इंटीजर्स। जैसे minus one minus two minus three minus four minus five minus six extra और इन्फिनाइट तक। तो कहने का मतलब ये है जो प्लस में होंगे वो भी इंटीजर होंगे, पॉजिटिव इंटीजर जो माइनस होंगे उन्हें नेगेटिव इंटीजर्स कहते हैं। और जीरो, जीरो के आगे न प्लस होता है न माइनस होता है, जीरो केवल एक इंटीजर होता है, जीरो भी एक इंटीजर होता है। और जीरो के अलावा अन्य सभी, आ, सभी पूर्ण संख्याएं इनके आगे चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो, वो इंटीजर्स कहलाते हैं। कहने का तात्पर्य कोई भी जीरो के अलावा जीरो और जीरो के साथ अन्य कोई भी संख्याएँ हों, चाहे जिनके आगे प्लस हो चाहे उनके आगे माइनस हो, सभी पूर्णांक या इंटीजर कहलाते हैं। अब इंटीजर के बाद आता है रेशनल नंबर, जो आप इस पार्ट को पढ़ेंगे, रेशनल नंबर्स वाला पार्ट पढ़ रहे हैं। तो रेशनल नंबर कहते हैं, आपने पहले ही पढ़ा हुआ है, रेशनल नंबर का हिंदी अर्थ होता है परिमेय संख्याएँ। और परिमेय संख्याएँ आप जानते हैं, परिमेय संख्याएँ कहते हैं भिन्नों को, परिमेय संख्याएँ कहते हैं भिन्नों को। इसकी परिभाषा इस तरह से होगी, ये देखिए rational number, recall that a number which can be written in form p बटे q, p upon q, where p and q are integers and q is not equal zero is called a rational numbers। यानी कि वे संख्याएं जिन संख्याओं को हम भिन्न p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, रिटर्न मीन्स लिख सकते हैं। Recall that that a numbers which can be written in a form p बटे q where p and q are integers and q is not equal zero is called a rational number. सीधी सी बात है, भिन्नों को हम परिमेय संख्याएं कहते हैं। यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि जिन संख्याओं को हम भिन्न p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, कि नंबर्स ऐसी संख्याएँ विच जिनको कैन बी रिटन में लिख सकते हैं इन फॉर्म पी बटे क्यू, पी बटे क्यू के फॉर्म में, रूप में, वेयर जहाँ पर पी एंड क्यू, जहाँ पर पी और क्यू आर इंटीजर्स, पी और क्यू पूर्णांक हैं, एंड क्यू बराबर नहीं है शून्य के, is called a rational number. For example कोई भी, कोई भिन्न हो वो, चाहे वो प्लस में हो चाहे वो माइनस में हो, इन्हें कहते हैं परिमेय संख्याएँ यानी कि रेशनल नंबर। यानी कि हिंदी में इसकी परिभाषा हम ये कहेंगे, सरल से भाषा में हम सीधे कहेंगे कि भिन्नों को परिमेय संख्याएँ कहते हैं। जो भी भिन्न होती हैं, हमने पहले पढ़ी two upon three, five upon six, minus seven, two upon seven, कोई भी, कोई भी परिमेय संख्या हो, कोई भी फ्रैक्शन हो, फ्रैक्शन कहते हैं उन्हें, कोई फ्रैक्शन हो उन्हें हम रेशनल नंबर कहते हैं। यानी कि जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें परिमेय संख्याएँ कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये है, तो जिन संख्याओं को हम भिन्न भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिखते हैं उन्हें परिमेय संख्याएँ कहते हैं। जहाँ पर क्यू बराबर शून्य के नहीं है, किताब में भी लिखा हुआ है आपके क्यू बराबर शून्य, इसलिए जहाँ पर पी और क्यू दोनों पूर्णांक होते हैं, पी भी पूर्णांक होता है, क्यू भी पूर्णांक होता है, लेकिन जो पूर्णांक हर में क्यू है वो कभी भी शून्य के बराबर नहीं होता है, यानी कि हर में कभी भी शून्य नहीं आता है। अंश में शून्य आएगा कोई बात नहीं, लेकिन हर, हर में कभी भी शून्य यानी डिनोमिनेटर में कभी भी शून्य नहीं आता है। अगर डिनोमिनेटर शून्य आएगा तो परिमेय संख्याएँ नहीं कहलाएगी, उसका मान कुछ भी नहीं होगा, वो परिभाषित हो जाएगा, यानी कि वो कोई भिन्न हो, जैसे three upon five, six upon eleven, minus three upon eight, eleven upon minus fifteen, nine upon minus four, इन्हें कहते हैं रेशनल नंबर यानी कि परिमेय संख्याएँ, क्योंकि ये भिन्न है। और मैंने आपको ये भी पढ़ाया था सेवन्थ में, ये इंटीजर्स हैं यानी कि ये पूर्णांक हैं। पूर्णांक सीधे पूर्णांक होते हैं, जो संख्याएँ होती हैं प्रकार से, जीरो के जीरो भी पूर्णांक है, उसके बाद चाहे वो प्लस में हो चाहे माइनस में हो, उन्हें पूर्णांक कहते हैं यानी इंटीजर कहते हैं। और परिमेय संख्याएँ यानी रेशनल नंबर कहते हैं जो संख्या भिन्न के रूप में होती हैं। परिभाषा मैंने बोल दी कि that a number which can be which can be written in form P upon Q where P and Q are integers and Q is not equal zero, called a rational number. Example आपके सामने बहुत सारे एग्जाम्पल लिखे हो सकते हैं, उन्हें परिमेय संख्या यानी कि रेशनल नंबर कहा जाता है। और ये भी मैंने आपको हर साल पढ़ाया हुआ है कि जो भिन्नें होती हैं, जो फ्रैक्शन होते हैं वो रेशनल नंबर होते हैं, लेकिन जो पूर्णांक होते हैं यानी कि जो इंटीजर होते हैं ये भी परिमेय संख्याएं होती हैं, ये भी रेशनल नंबर है। ये नहीं कि ये इंटीजर है सिर्फ, ये इंटीजर तो है ही है, लेकिन ये इंटीजर जो है रेशनल नंबर भी हैं। कैसे? मान लीजिए कोई इंटीजर है, माना कोई इंटीजर है वन, या कोई इंटीजर है क्या टू, या कोई इंटीजर है माइनस फाइव, कोई इंटीजर है माइनस इलेवन, कोई भी इंटीजर है, तो इन इंटीजर को अगर हम रेशनल नंबर कैसे कहेंगे? वन अपॉन वन। किसी भी इंटीजर्स के हर में यानी कि डिनोमिनेटर में हम एक लगा करके उसको हम इंटीजर से रेशनल नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये टू इंटीजर है, कैसा इंटीजर है? पॉजिटिव इंटीजर, क्योंकि ये इसका की प्लस है। अब टू अपॉन वन हमने इसके हर में एक लगा दिया तो ये इंटीजर से क्या बन गया? Rational number. माइनस फाइव एक इंटीजर है, माइनस फाइव अपॉन वन लगा दो, ये बन जाएगा रेशनल नंबर। माइनस इलेवन एक इंटीजर है, इसके हर में डिनोमिनेटर में वन लगा दो, ये बन जाएगा रेशनल नंबर। यानी किसी भी इंटीजर, यहाँ पर जो भी इंटीजर है उनके हर हर में, उनके हर में यानी कि डिनोमिनेटर में हम जब वन लगा लेते हैं तो वो बन जाता है रेशनल नंबर। यानी कि जो इंटीजर हैं वो वो रेशनल नंबर है, और जो रेशनल नंबर है वो तो रेशनल नंबर है ही हैं। अब आता है प्रॉपर्टीज़ ऑफ रेशनल नंबर्स, यानी कि परिमेय संख्याओं के प्रॉपर्टी यानी कि गुण। इन परिमेय संख्याओं के कुछ गुण होते हैं, कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, उनके बारे में आप पढ़ेंगे। तो रेशनल नंबर्स की पहली जो प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी है कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। लिखा हुआ है कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी मीन्स होता है, इसको हम हिंदी में कहते हैं क्रम विनिमय नियम। हिंदी में आपके पास नहीं है लेकिन इसको हिंदी में हम कहेंगे क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय मीन्स होता है क्रम का, क्रम को बदलना, कम्यूटेटिव करना, क्रम को बदलना मीन्स जैसे लिखा ए प्लस बी, जैसे ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, या एक्स प्लस वाई, या इसको ऐसे लिखो एक्स प्लस वाई बराबर वाई प्लस एक्स। इसका मतलब क्या हुआ, एक्स प्लस वाई को अगर हम उल्टा वाई प्लस एक्स लिख दें तो इसके मान में कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसका मान हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है, इसकी वैल्यू इक्वल होती है। जैसे कि पूर्णांक के रूप में लिख लीजिए, जैसे मैं आपको कह रहा हूँ कि सिक्स प्लस फाइव कितना हुआ, आपने कहा इलेवन। मैंने आपको कहा कि इसको उल्टा कर दीजिए, फाइव प्लस सिक्स कितना हुआ तो भी कितना हुआ इलेवन। तो इसको कहते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ये पूर्णांक चाहे वो इंटीजर्स के लिए हों, चाहे वो इंटीजर्स के लिए हों, चाहे वो रेशनल नंबर के लिए हों, उसके लिए दोनों के लिए नियम लगता है। उसको कहते हैं पहला, पहली प्रॉपर्टी जो है वह है commutative property, six plus five is equal to eleven और फाइव प्लस सिक्स वो भी क्या इलेवन, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं six plus five equal to five plus six, मतलब जो छः धन पाँच का मान है वही पाँच धन छः का मान भी है, तो ये दोनों बराबर हैं। मीन्स इसका मतलब ये हुआ है कि योग में जो है अगर हम दो पूर्णांकों को या परिमेय संख्याओं का क्रम बदल दें, कम्यूटेटिव मीन्स होता है हिंदी में क्रम विनिमय नियम, उनका क्रम बदल दें तो उनके मान में कोई फर्क नहीं पड़ता है। छः, जब छः में पाँच जोड़ा तो भी आया ग्यारह, और जब पाँच में छः जोड़ा तो भी आया क्या ग्यारह। तो जब क्रम बदलने पर उनके मान में कोई फर्क नहीं पड़ता है, उन्हें बोलता है कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। अब हमने इसके चार प्रयोग करने हैं कि ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी किसके लिए होता है। मैथमेटिक्स में जो मेन ऑपरेशंस होते हैं वो चार होते हैं, एक होता है ऐड, दूसरा सब्ट्रैक्शन, तीसरा मल्टीप्लाई और चौथा डिवाइड। तो हमें ये प्रयोग करना है अब कि जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है वो इन परिमेय संख्याओं की, मैंने आपको कहा था ये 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 पूर्णांक हैं, इंटीजर हैं, इंटीजर भी परिमेय संख्याएँ होती हैं क्योंकि हर में एक लगा होता है। तो ये जो पूर्णांक है ये परिमेय संख्याएँ भी होती हैं। तो मैंने आपको पहले कहा कि देखना हम हमको देना ये है कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी उन चार ऑपरेशन में से, यानी कि योग ऐड में, घटाना सब्ट्रैक्शन में, मल्टीप्लाई यानी कि गुणा में और डिवाइड यानी कि भाग में, किन में किन किन में ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी काम करती है और किन में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी काम नहीं करती है। तो जैसे पहले हमने पहले ऐड देखा ऐड के लिए, तो हमने पहले देखा ऐड के लिए देखा, ऐड हमने देखा कि हमने अभी जैसे आपको कहा है कि माना कोई भी ऐड लिख दीजिए नाइन प्लस थ्री कितना आ रहा है? ट्वेल्व। और उल्टा करें जो थ्री प्लस नाइन तो भी कितना आ रहा है? ट्वेल्व। तो नाइन प्लस थ्री तो भी ट्वेल्व, थ्री प्लस नाइन तो भी क्या है? ट्वेल्व। यानी कि इसको हम ये कह सकते हैं nine plus three is equal to three plus nine. अब भिन्नों की बात करो, अगर हम लिखें दो बटे तीन धन चार बटे पाँच, यानी कि two upon three plus four upon five equal to, commutative property कैसे आएगी? Four upon five plus two upon three. तो दो बटे तीन धन चार बटे पाँच बराबर चार बटे पाँच धन दो बटे तीन, यानी कि यहाँ पर two upon three plus four upon five है। हमने इसको इक्वल किया, इसको सिर्फ क्रम बदल दिया, आगे को पीछे कर दिया, पीछे को आगे कर दिया, four upon five plus two upon three, यानी कि अगर आप दो बटे तीन और चार बटे पाँच को जोड़ेंगे तो इसका मान वही आएगा जो चार बटे पाँच और दो बटे तीन को जोड़ करके आएगा। आप इसको अलग से प्रयोग कर सकते हैं कि ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे ये हुए थे वैसे ये भी जरूर होगा। तो हमने यहाँ पर ये प्रूव कर दिया कि हम दो संख्याओं को, चाहे वो पूर्णांक हो चाहे वो परिमेय संख्याएँ हों, चाहे वो इंटीजर्स हों चाहे वो रेशनल नंबर हो, उनको जब ऐड करते हैं, उनके क्रम बदलने पर जब ऐड करते हैं तो उनके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उनका मान वही आता है। हम नौ में तीन ऐड किया तो भी बारह आया, तीन में नौ किया तो भी ऐड बारह आया। वैसे दो बटे तीन में चार बटे पाँच को ऐड करेंगे तो वही मान आएगा, चार बटे पाँच में दो बटे तीन ऐड करेंगे तो भी वही मान आएगा। तो उन्हें कहते हैं कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी, यानी कि क्रम विनिमय नियम। तो ऐड में यानी कि जुड़ में क्रम नियम काम। अब हम प्रयोग करेंगे कि क्या सब्ट्रैक्शन में, घटाने में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती है कि नहीं होती है। हमने लीजिए कोई भी संख्या ले ली नाइन माइनस फाइव, तो हमने इसको क्या कितना आया, नौ से पाँच घटाइए फोर। अब इसको उल्टा कीजिए फाइव माइनस नाइन, तो ये कितना आया माइनस फोर। तो ऐड में तो हमने देखा था कि जो है ऐड में आपने छः और पाँच जोड़ के ग्यारह आया था और पाँच में छः जोड़ के भी ग्यारह आया था, तो उसको उल्टा कर भी दे तब भी उसके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, उसका मान वही आ रहा था। तो यानी कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है वो ऐड के लिए है, परंतु यहाँ पे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हम देख रहे हैं कि वो सब्ट्रैक्शन के लिए नहीं है, क्योंकि जब नाइन में से फाइव घटाया तो फोर आया, और जब फाइव में से नाइन को सब्ट्रैक्शन किया तो माइनस फोर आया। तो इन दोनों के मानों को बदलने पर उनके मान में भी प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि उनका मान भी चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर हम ये कहेंगे जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, यानी कि जो क्रम विनिमय नियम है वो सब्ट्रैक्शन में यानी कि घटाने में लागू नहीं होता है। यानी कि हम इसको लिखेंगे नाइन माइनस फाइव बराबर नहीं है फाइव माइनस नाइन के, यानी कि नौ में से पाँच जो घटा रहे हैं वो पाँच से नौ घटाने के मान दोनों के बराबर मान नहीं है। Nine minus five is not equal five minus nine, ये दोनों के मान बराबर नहीं है। तो यानी कि सब्ट्रैक्शन में जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के बारे में हमने अभी कहा वो ऐड के लिए हो रही है तो सब्ट्रैक्शन के लिए नहीं हो रही है। अब देखेंगे मल्टीप्लाई में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी यूज़ होती कि नहीं होती है। हमने क्या माना, कोई मल्टीप्लाई है सिक्स मल्टीप्लाई फाइव कितना आया, सिक्स फाइव जा थर्टी। हमने उसका उसको बदल दिया फाइव मल्टीप्लाई सिक्स तो फाइव सिक्स जा थर्टी। तो यहाँ पर हमने ये देख लिया कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मल्टीप्लाई के लिए है, यानी कि दो पूर्णांकों को, यानी कि दो परिमेय संख्याओं के क्रम क्रम बदल दें, दो परिमेय संख्याओं के यदि हम क्रम बदल दें तो उनके मान में कोई गुणा में क्रम बदलते हैं, उनकी गुणा के मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। हम इसको लिख सकते हैं सिक्स मल्टीप्लाई फाइव बराबर फाइव मल्टीप्लाई सिक्स। तो हमने जब ऐड में क्रम बदल दिया था तो उनके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वही मान आया। बट जब हमने जो है सब्ट्रैक्शन में उनके मान को बदला तो उनके मान में प्रभाव पड़ गया, यानी कि वो बराबर नहीं आया था, तो यहाँ पर ये नियम नहीं लगा था। अब जब मल्टीप्लाई में हमने इसको टेस्ट किया, हमने ये देखा कि जो है यहाँ पर मान बदलने पर कोई मान में कोई प्रभाव, इनके क्रम बदलने पर, सॉरी, इनके क्रम बदलने पर इनके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो यहाँ पर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इस गुणा में लागू होती है। और लास्ट में जब हम करेंगे डिवाइड के लिए करेंगे कि डिवाइड, डिवाइड के लिए हम देखेंगे, हमने मान लो कि जो है यहाँ पर भाग किया नाइन अपॉन सिक्स, तो कितना है देखो जरा इसको दीजिए, ये, ये तीन से कटा, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, और दूसरा हमने क्या सिक्स अपॉन नाइन, इसको चेंज कर दिया, पहले नाइन अपॉन सिक्स था, उल्टा कर दिया सिक्स अपॉन नाइन, तो कितना है थ्री टू जो सिक्स, थ्री थ्री जो नाइन, ये मान आया थ्री अपॉन टू, ये मान आया टू अपॉन थ्री, तो इसके मान में प्रभाव, इसके मान में अंतर आ गया, यानी कि डिवाइड में जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं लगती है, nine upon six is not equal six upon nine, या इसको हम ऐसे कहेंगे nine divide by six is not equal six divide by nine. तो हमने यहाँ पर ये प्रूव किया कि जो कम्यूटेटिव कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है पूर्णांकों की या परिमेय संख्याओं की, वह ऐड में ऐड में है तो सब्ट्रैक्शन में नहीं है, फिर मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में नहीं है। तो तो यही नियम अब जो है परिमेय संख्याओं यानी रेशनल नंबर के भी यही नियम होंगे। जैसे मान लो कि परिमेय संख्या जो हमने six upon five minus two upon three है, तो इसका मान बराबर नहीं होगा, इसको उल्टा कर दो two upon three minus six upon क्या फाइव, इस तरह से। यानी कि जो है घटाने में सब्ट्रैक्शन का नियम, घटाने में जो है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं लगती है, तो चाहे पूर्णांक हो चाहे परिमेय संख्या हो उनमें भी नियम नहीं लगेगा। मल्टीप्लाई के लिए भी अगर हम लिखते हैं कि टू अपॉन थ्री ये भिन्न है, परिमेय संख्या है, रेशनल नंबर है, two upon three multiply three upon five बराबर उल्टा कर दो three upon five multiply two upon three, तो हमने यहाँ पर मान को बदल दिया, क्रम बदल दिया, सॉरी क्रम बदल दिया, तो उनके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन भाग में उसके मान में प्रभाव पड़ जाएगा। अगर भाग में लिखता हूँ कि जो है दो बट्टे तीन divide five upon five two upon three divide by four upon five, तो ये बराबर नहीं होगा किसके, उसको बदल दो five four upon five divide two upon three. तो पूर्णांक और परिमेय संख्याएं यानी इंटीजर और रेशनल नंबर के लिए हमने जो पहला नियम पढ़ा था वो पढ़ा था कम्यूटेटिविटी नियम यानी क्रम नियम। अब हम दूसरा नियम पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे एसोसिएटिविटी। एसोसिएटिविटी को हिंदी में कहते हैं साहचर्य नियम। हिंदी में लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे साहचर्य, नियम या सहचारिता का नियम। तो कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी की तरह ही हम एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी भी हम चार ऑपरेशंस के लिए चेक करेंगे, प्लस के लिए यानी कि ऐड के लिए, सब्ट्रैक्शन के लिए, मल्टीप्लाई के लिए और डिवाइड के लिए। तो पहले इसको हम कैसे लिखते हैं, पहले ऐड की बात करूँ, पहले करेंगे हम ऐड के लिए देखेंगे कि क्या परिमेय संख्याओं के लिए, परिमेय संख्याओं के ऐड में, रेशनल नंबर के ऐड में एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी होती है कि नहीं होती है। पहले ऐड के लिए देखेंगे, इसका रूप ऐसा होता है, A plus B plus C, A plus B plus C बराबर है A plus B plus C. तो इस तरह से इसको, इस तरह से इसको लिखा जाता है। तो A plus B plus C बराबर A plus B plus C दोनों सेम लिखे हुए मेरे बराबर के, लेकिन इसका अंतर ये है कि इस इक्वल के आगे जो है A plus B plus C है, तो यहाँ पर बी और प्लस बी प्लस सी में क्या लगा हुआ, ब्रैकेट्स लगा हुआ है, जबकि यहाँ पर A plus B plus C है, यहाँ पर ए प्लस बी में ब्रैकेट लगा हुआ है। तो यहाँ पर A plus B plus C, यहाँ भी A plus B plus C, परंतु यहाँ पर जो समूह है वो बी प्लस सी का समूह है, ए को बाहर किया गया है, जबकि इसके इक्वल के पीछे ए प्लस बी का समूह है और सी को बाहर किया गया है। तो हम चेक करेंगे कि क्या वास्तव में पूर्णांक के लिए और परिमेय संख्याओं के लिए एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी होती है कि नहीं होती है। आइए देखते हैं इसको। तो हमने जो है पूर्णांक को यानी कि इंटीजर्स को इस रूप में लिख दिया। माना हमने यहाँ पर A plus B plus C को लिख दिया six plus five plus four. तो पहले इसको सॉल्व कीजिए, हल कीजिए इसको। सिक्स को रहने दीजिए, पहले कोष्टक को हल करते हैं, पहले ब्रैकेट्स को हम सॉल्व करेंगे। सिक्स प्लस फाइव और फोर कितना हुआ और ऐड करके नाइन, और इनको जोड़िए, सिक्स और नाइन कितना हुआ फिफ्टीन। तो six plus five plus four हो गया मान फिफ्टीन आ गया। अब इसको इधर वाला चेक कीजिए, यही लिखेंगे six plus five plus four, पर यहाँ कोष्टक आएगा आगे, इस रूप में आएगा ये। यहाँ six plus five plus four है, यहाँ भी six plus five plus four है, परंतु अंतर ये है कि यहाँ पर जो कोष्टक मैंने लगाया है वो पीछे के पाँच और चार में लगाया है योग में, जबकि इसमें हमने कहाँ लगाया है छः और पाँच के योग में, और चार को अलग कर दिया है। तो इसको हम चेक करेंगे, पहले हम पहले हम इसको जोड़ेंगे, सिक्स और पाँच कितना हुआ इलेवन प्लस फोर कितना है जोड़ के देखो जरा, ग्यारह पाँच ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह। तो यहाँ देखा कि जो है six plus five plus four, जिसमें कि फाइव और फोर का एक ग्रुप था उसका मान आया पंद्रह, और वही six plus five plus four जिसमें सिक्स और फाइव का एक ग्रुप अलग था, समूह अलग था, उसका योग भी, इसका मान भी आया कितना, इसकी वैल्यू भी आई पंद्रह। तो यानी हमने देख रहे हैं कि साफ साफ की जो है जो एसोसिएटिव एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है, जो सहचारता का नियम है, वो ऐड के लिए है, यानी कि जोड़ के लिए ऐसा नियम होता है। आपको नियम कैसे पहचानने हैं, जो पहला नियम था कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी कैसे पहचानेंगे, यहाँ लिखा होगा सिक्स प्लस फाइव, उधर लिखा होगा फाइव प्लस सिक्स, यानी कि इधर तो लिखा हुआ है सिक्स प्लस फाइव, उधर उसको पलट दिया फाइव प्लस सिक्स, तो इस तरह से लिखा होगा, उसको हम कहेंगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। जैसे यहाँ पर परिमेय संख्याओं के लिए बराबर के इधर लिखा हुआ है दो बटे तीन धन चार बटे पाँच, जो इधर लिखा हुआ है उसका उल्टा चार बटे पाँच धन दो बटे तीन। तो इसके हम इसको इस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे, इसको हम इस तरह से पहचानेंगे। और एसोसिएटिव एसोसिएटिविटी को हम कैसे पहचानेंगे, ब्रैकेट्स के द्वारा, कि लिखा तो सेम होगा, लेकिन ब्रैकेट्स अलग होंगे। जैसे हम इसको लिखेंगे पूरे रूप कैसे लिखेंगे, six plus five plus four, ये बराबर सेम ही लिखेंगे लेकिन कोष्ठ बदल जाएगा, six plus five plus four. तो इसे कहेंगे हम सहचारिता का नियम, यानी कि एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। तो अन्य भी लिखो, कोई भी नहीं लिख दो, कुछ भी लिख दो, दो बटे तीन धन चार बटे पाँच धन एक बटे छः। यहाँ भी ये लिख दो कि दो बटे तीन धन चार बटे पाँच धन एक बटे छः। सिर्फ ब्रैकेट चेंज करना है। हमने यहाँ पर क्या कर दिया कि यहाँ यहाँ ब्रैकेट लगा दिया, आगे छोड़ दिया, अब यहाँ आगे ब्रैकेट लगाओ, पीछे छोड़ दो। तो जहाँ पर इस तरह से लिखा होगा, कोई नियम लिखा होगा, उसको आप कैसे पहचानेंगे, इसमें क्रम नहीं है। जबकि इससे पहले जो हमने जो कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी पढ़ी थी, इनमें क्रम चेंज था। यहाँ लिखा हुआ था ए प्लस बी, उल्टा हो गया बी प्लस ए। यहाँ लिखा हुआ सिक्स प्लस फाइव, उल्टा हो गया फाइव प्लस सिक्स। जबकि इस एसोसिएटिव एसोसिएटिविटी में जो है क्रम चेंज नहीं है, सिर्फ समूह चेंज है, ग्रुप चेंज है, क्रम वही रहेगा। Six plus five plus four, six plus five पर प्लस फोर, लेकिन कोष्टक इनके चेंज हो जाएंगे। इसे कहेंगे हम एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। यहाँ two upon three plus four upon five plus one upon six, यहाँ भी two upon three plus four upon five plus one upon six, लेकिन समूह चेंज है, इनके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ऐड में एसोसिएटिविटी सॉरी यानी कि किसी भी परिमेय संख्याओं के लिए उनके योग में जो है एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी होती है। हम ऐड के बाद चेक करेंगे सब्ट्रैक्शन में क्या ये नियम होता है। तो चलो यही नियम हम अब यूज़ करेंगे सब्ट्रैक्शन के लिए। कैसे यूज़ करेंगे देखिए, हम यही यही लेंगे यहाँ भी, पर इसको हम लेंगे सब्ट्रैक्शन के लिए। Six minus five minus four, इसको चेक कीजिए पहले। देखिए पहले इसको घटाइए, सिक्स माइनस फाइव से फोर कम करो वन, कितना आया फाइव। अब इसको फिर यहाँ लिखिए six minus five minus four, और यहाँ पर कुछ लगाओ आगे, जैसे हमने ऐड में किया था वही सब्ट्रैक्शन में भी बराबर। पहले सिक्स से फाइव बढ़ाओ वन आया, अब माइनस फोर इसको लिख दो, अब इसको बढ़ाइए कितना आया माइनस थ्री। तो हमने यहाँ देखा कि यहाँ पर जो six minus five minus four और यहाँ भी six minus five minus four है, परंतु यहाँ पर जो ब्रैकेट्स है वो फाइव माइनस फोर में है, जबकि इस वाले में हमने क्या किया सिक्स माइनस फाइव ब्रैकेट्स लगाया। हमने जो इनको सॉल्व किया देखा कि इनके मान बराबर नहीं आए थे, यानी कि कम्यूटेटिविटी की तरह एसोसिएटिविटी में जो है ऐड के लिए तो वो नियम हो रहा है, लेकिन सब्ट्रैक्शन के वो नियम नहीं हो रहा है। हम इसको यहाँ पर ये कहेंगे, इसका मतलब six minus five minus four बराबर नहीं है किसके, six minus five minus four के। ये six minus five minus four brackets पीछे वाले दो संख्याओं में बराबर नहीं है, ये six minus five minus four बराबर ब्रैकेट्स आगे वाले दो संख्याओं में। तो इस समय यानी कि जो है ऐड में तो ये नियम फॉलो हो रहा था, परंतु सब्ट्रैक्शन में नियम फॉलो नहीं हो रहा है। यानी कि जो एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है वो पूर्णांकों के या परिमेय संख्याओं के ऐड के लिए है, परंतु सब्ट्रैक्शन के लिए नहीं है। अब इसको हम चेक करेंगे मल्टीप्लाई के लिए, यानी कि गुणा के लिए। मल्टीप्लाई के लिए हम इसको चेक करेंगे ऐसे, मल्टीप्लाई के लिए हम इन्हीं संख्याओं को लेंगे, six multiply five multiply four. तो हमने इसको चेक करेंगे पहले कि गुणा के लिए नियम है कि नहीं है। सिक्स मल्टीप्लाई फाइव फोर जा ट्वेंटी, पहले हम कोष्टक को हल करेंगे, छः को बाद में गुणा करेंगे, पहले जो ब्रैकेट्स के अंदर है उनको हम मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच चौको बीस यानी कि फाइव फोर जा ट्वेंटी, उनको मल्टीप्लाई करो सिक्स टू जा ट्वेल्व और वन ट्वेंटी, यानी कि six multiply twenty is equal to one twenty. और उसके बाद ये है six multiply five multiply four, six five जा थर्टी, और मल्टीप्लाई क्या लिखिए, फोर लिखिए, तो इस इक्वल टू ये आया वन ट्वेंटी, तो ये भी वन ट्वेंटी आया, तो यहाँ पर फिर वही बराबर आया। कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी की ही तरह सेम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी वही कुछ कर रही है कि ऐड के लिए तो ये लग रही है पर सब्ट्रैक्शन में ये काम नहीं कर रही है, फिर मल्टीप्लाई में ये काम कर रही है, तो अब हमें चेक करना है डिवाइड में ये काम कर रही है कि नहीं कर रही है। तो यानी कि यहाँ पर हमने जब इसको इस तरह से गुणा में लिखा, मल्टीप्लाई के रूप में लिखा, तो इनके मान जो, जो क्या आई, इनकी जो वैल्यू आई वो इक्वल आई। हम इसको ऐसे लिखेंगे, इसलिए वहाँ की तरह six multiply five multiply four बराबर है six multiply five multiply four के इसके, ये दोनों क्या हैं, बराबर हैं। तो डिवाइड के लिए इसको हम चेक करेंगे, six divide five divide four, इसको हम चेक करेंगे, थोड़ा सा इसको ऐसे करेंगे, सिक्स डिवाइड, हम भाग को लिखते हैं भिन्न में, पाँच बटे चार, फाइव डिवाइड फोर में से फाइव अपॉन फोर, फिर इक्वल करेंगे सिक्स, इसको करेंगे मल्टीप्लाई, डिवाइड को मल्टीप्लाई लिखते हैं, इसको उल्टा करते हैं चार बटे पाँच। ये आपने कक्षा सिक्स और सेवन में पढ़ा हुआ है कि डिवाइड हम कैसे करते हैं, सिक्स भाग को गुणा लिखते हैं, इसको हम उल्टा कर लेते हैं, इसको देखिए कितना आ रहा है मान, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव आया इसका मान। अब इसको हम ऐसे चेक करेंगे, six divide five divide four, हमने ब्रैकेट्स लगाया था किसमें, फाइव डिवाइड फोर में, हम यहाँ लगाएंगे सिक्स डिवाइड फाइव में। इसको चेक करेंगे हम ऐसे ही, इसको हम लिखेंगे किस रूप में, सिक्स अपॉन फाइव, क्योंकि भाग है ये, इसको हम भिन्न बनाएंगे, और इसको लिखेंगे डिवाइड बाई फोर, इसको ऐसे रहने दो फिलहाल के लिए। फिर इक्वल करो सिक्स अपॉन फाइव, इसको हम लिखेंगे, भाग को लिखेंगे हम गुणा, इसको उल्टा कर देंगे, इसका लिखेंगे रेसिप्रोकल, कैसे फोर का उल्टा क्या हो गया, one upon four equal to six one जा सिक्स और फाइव चौको फाइव फोर जा ट्वेंटी इक्वल टू ये कट गए टू थ्री जा सिक्स टू टेन जा ट्वेंटी। तो यहाँ पर इनका इसका मान ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव है, जबकि इसका मान थ्री अपॉन टेन है। तो यानी कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है वो डिवाइड के लिए नहीं है। Six divide five divide four is not equal six divide five divide four. तो हमने यहाँ पर देखा, फिर देख लीजिए एसोसिएट एसोसिएटिविटी के लिए ऐड में हमने क्या लिखा था, six plus five plus four बराबर है six plus five plus four के, जबकि हमने सब्ट्रैक्शन में लिखा था कि six minus five minus four बराबर नहीं है six minus five minus four के लिए। इसी मल्टीप्लाई के लिए six multiply five multiply four बराबर इक्वल है six multiply five multiply four के, जबकि डिवाइड के लिए six divide five divide four is not equal six divide five divide four. तो हमने ये स्पष्ट कर चुके हैं कि जो एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है वो ऐड के लिए है, सब्ट्रैक्शन के लिए नहीं है।
फिर मल्टीप्लाई के लिए है और डिवाइड के लिए नहीं है। एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम आपको कह कह देंगे कि इस नियम को पहचानिए कि ये नियम कौन सा लग रहा है, तो आप इसको देखेंगे कि देखेंगे इसको गौर से, two upon three multiply six upon nine multiply two upon eight equal two upon three multiply six upon nine multiply two upon eight. यहाँ पर हम देखेंगे बराबर का चिन्ह ये है, इक्वल का चिन्ह ये है। यहाँ पे टू अपॉन थ्री, यहाँ पे two upon three, six upon nine multiply, यहाँ पे सिक्स अपॉन नाइन मल्टीप्लाई और multiply two upon eight multiply two upon eight कर रखा है। फ्रैक्शन तो सेम वही है, यानी कि रेशनल नंबर तो सेम वही है, परंतु हम यहाँ पर गौर करेंगे कि यहाँ पर जो ब्रैकेट्स है वो आगे की दो परिमेय संख्याओं में, जबकि ये परिमेय संख्या छूट रखी है, जबकि बराबर के बाद जो ब्रैकेट्स है वो पीछे की दो परिमेय संख्याओं में आगे की परिमेय संख्या छूट रखी है। तो इसको हम सीधे पहचान रहे हैं कि ये कौन सा नियम है, एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है। तो आपको यहाँ पर आपको पहचानना है अपने आप कि कहाँ पे कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी है और कहाँ पर एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है। तो फिर से एक संक्षेप में मैं आपको बता दूं, हमने कक्षा आठ का मैथमेटिक्स शुरू किया था आज। रेशनल नंबर पार्ट का नाम था, पहला पार्ट का नाम। तो इसमें मैंने आपको पहले इंटीजर पढ़ाया था, पूर्णांक पढ़ाया था कि सभी संख्याएं पूर्णांक कहलाती हैं, चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में हो, और जीरो भी एक पूर्णांक यानी इंटीजर्स है। तो मैंने आपको रेशनल नंबर के बारे में पढ़ाया था कि जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें परिमेय संख्याएँ कहते हैं, कोई भिन्न उन्हें परिमेय संख्याएँ कहते हैं, लेकिन इंटीजर्स के हर में लगा करके हम परिमेय संख्याएँ मान सकते हैं। तो मैंने आपको पढ़ाया था प्रॉपर्टीज ऑफ रेशनल नंबर, यानी कि परिमेय संख्याओं के गुण। परिमेय संख्याओं के अन्य भी अभी आपको अन्य गुण पढ़ने हैं। अभी मैंने आपको दो गुण के पढ़ाए हैं। पहला गुण पढ़ाया था कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, क्रम विनिमय नियम, और दूसरा नियम पढ़ाया था मैंने आपको क्या, एसोसिएटिविटी यानी कि साहचर्यता का नियम। तो ये दो नियम मैंने आपको पढ़ाए हैं। आप इनको करेंगे कैसे, फिलहाल आप इस काम को रफ में करेंगे, फिर मैं आप आप नहीं करेंगे। फिर मैं करने के लिए मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से फिर मैं आपको करना है, वो अगली क्लास में आपको बताऊंगा। अभी आपको इस कार्य को रफ में करना है। रफ में आपको इनकी जो मैंने आपको पढ़ाया है आज उनके बारे में, उनकी परिभाषाएँ, चाहे इंग्लिश में लिखो चाहे हिंदी में लिखो, वो करनी है और मुझे इसको चेक करवाना है। मैंने जो आपको आज पढ़ाया वो देखो, ये वो है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी लिखा हुआ है किताब में, इसके बारे में पूरा लिखा हुआ है जो मैंने आपको आपको मैंने समझाया था। और उसके बाद बुक में ये एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी लिखी हुई है कि बुक में, इसको भी आप देख लेना। जो मैंने आपको पढ़ाया था उसके बारे में लिखा हुआ उसने पूरे संक्षेप में विस्तार से लिखा हुआ है इसमें, इसके बारे में आप इसको भी देख लेंगे। और उसके बाद इन और आपको ये सारे नियम होमवर्क के रूप में रफ कॉपी में, फिर में नहीं, रफ कॉपी में आपको ये करना है। जो मैंने आपको पढ़ाया है किताब से उसको लिख करके रफ कॉपी में मुझे आप उसको कल शाम को आठ बजे तक उसको चेक कराना है सभी बच्चों को। तो कल बीस मई शाम आठ बजे तक मुझे इसको रफ कॉपी में चेक करवा करके व्हाट्सएप व्हाट्सएप से मुझे इसको भेज देना। Okay, good bye.